गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आवाज आ रही है सबको?
Yes sir.
Yes sir.
हम्म, good evening, कैसे हैं? कैसे चल रहा है प्रिपरेशन आप लोग का? अच्छा चल रहा है?
Yes sir.
हम्म, देखो बच्चों, ये जो अभी JEE-Advanced के एग्जाम का डेट पास पास आ गया है, तो आपको JEE-Advanced का जो क्वेश्चन है, तो उस क्वेश्चन का जो लेवल है, क्वेश्चन का जो इंक्लिनेशन है, उसको ध्यान में रखना बहुत जरूरी है, है ना। सो, आज का इस सेशन में हम क्वेश्चन तो सॉल्व करेंगे, बट क्वेश्चन का इंक्लिनेशन कैसा रहता है, उसके जो ओरिएंटेशन है क्वेश्चन का, उसको जज करना बहुत जरूरी होता है। जैसे देखो ये क्वेश्चन, जैसे सबसे पहला क्वेश्चन जैसा आपके सामने है, यहाँ पे आप पढ़ पा रहे हैं क्वेश्चन, आपको पढ़ने में आ रहा है या ज्यादा बड़ा करूँ इसको? जैसे इसमें लिखा है कि spherical gaseous cloud of mass density rho, है ना। तो बहुत ज्यादा पेशेंटली आपको क्वेश्चन को समझना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, है ना। तो इसमें जो मास डेंसिटी है वो रो दिया है, ठीक है, आर इज रेडियल डिस्टेंस। अगर यहाँ पे हम इंफॉर्मेशन को देखते हैं, so R is the radial distance, ये पॉइंट्स ध्यान में रखिए। डेंसिटी आपको रो दिया है। The gaseous cloud is made of particles of equal mass. वो जो गैस क्लाउड है that is made by particles, है ना, और सभी पार्टिकल का मास इक्वल दिया है, इसको ध्यान में रखो। और वो मास को उन्होंने स्मॉल एम दिया है। मूविंग इन सर्कुलर ऑर्बिट, मतलब मास जो है, जो पार्टिकल्स है, वो सर्कुलर ऑर्बिट डिस्क्राइब कर रहे हैं कॉमन सेंटर और with same kinetic energy. Actually क्या होता है, JEE-Advanced में आप देखेंगे ना, बहुत सारी इंफॉर्मेशन साथ में देता है, है ना। आपने ऑब्जर्व किया होगा, कई सारी इंफॉर्मेशन साथ में देता है, तो उसको अच्छे से माइंड में रख के प्रोसीड करना पड़ता है। The force acting on the particle is the mutual gravitational force, rho is constant, देखिए rho is constant in time, the particle number density हमें पूछा जा रहा है। So we have to calculate small n. Small n का मतलब क्या है, rho divided by small m. यहाँ पे स्मॉल एम क्या है, पार्टिकल का मास। तो that means जैसे आपने क्वेश्चन अगर समझ गए है ना, तो आपके माइंड में इमीडिएटली रिफ्लेक्ट होना चाहिए कि पार्टिकल जो है अगर उसका काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है, सेम है, राइट, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स के इन्वॉल्वमेंट होता है। और वैसे भी उसने सर्कुलर ऑर्बिट का बात किया है ना, तो आपकी इस क्वेश्चन में जब आप इसका आइडिया लगाएंगे तो आपको सर्कुलर ऑर्बिट वाला कंसेप्ट आपको ध्यान में आना चाहिए। बोलने का मतलब देखो, ये, ये सपोज सर्कुलर ऑर्बिट है, राइट, और ऑर्बिट का रेडियस को हम आर मान लेते हैं, R is the radial distance, ये पार्टिकल है, इसका मास आपको स्मॉल एम दिया है, ठीक है। तो अगर ये सर्कुलर मोशन कर रहा है so that is due to gravitational attraction, वैसे क्वेश्चन में आपके मेंशन किया गया है। तो जरा सोचिए, ये जो मैं स्मॉल आर रेडियस लिया, इसको लेके हम अगर ऐसा एक स्फेरिकल गॉसियन सरफेस मानते हैं, कैसा स्फेरिकल गॉसियन सरफेस, वो गॉसियन सरफेस कितना मास एनक्लोज करेगा, राइट, उस मास को हम कैपिटल एम मान लेते हैं, राइट। इसका मतलब है इसके अंदर का जो मास है, ये इसके अंदर जो मास है, ये टोटल मास जो इस ऑर्बिट एनक्लोज कर रहा है, आप ऐसे बोल सकते हैं। तो इसका स्पीड को हम भी मान लेते हैं, भी अज्यूम करते हैं, इस मास को कैपिटल एम ले लेते हैं, ठीक है। ये पूरा मास को आप कैपिटल एम ले लीजिए। और क्योंकि ये क्या है, स्फेरिकली सिमेट्रिक मास डिस्ट्रीब्यूशन है, इसलिए आप इसको पॉइंट पे रिड्यूस कर सकते हैं। और वो पॉइंट कहाँ होना चाहिए, उस ऑर्बिट का सेंटर में या स्फीयर के सेंटर में, जिसके कारण हम ऐसा लिख सकते हैं कि small m into v square divided by r is equal to g capital M capital M small m divided by r square, ऐसा आप लिख सकते हैं, क्योंकि ये जो मास का डिस्टेंस है ये है स्फेरिकल है, राइट। अच्छा, उन्होंने आपको काइनेटिक एनर्जी क्या दे दिया, सेम दे दिया, के सेम दे दिया। सो के को अलग सा हम लिखेंगे, के को हम लिख सकते हैं हाफ एम वी स्क्वायर, और वो सेम दे दिया है। तो यहाँ से, यहाँ से हम डायरेक्टली वी स्क्वायर को रिप्लेस कर सकते हैं, राइट, या एम वी स्क्वायर जो है इसको रिप्लेस कर सकते हैं। यहाँ से एम वी स्क्वायर को टू टाइम्स के लिखा जा सकता है, तो यहाँ पे पुट कर देंगे। सो टू टाइम्स के, टू के है ना, एक आर तो कैंसिल हो गया, and that will be equals to G capital M small m divided by small r. ये देखिए, ये एक्सप्रेशन आपको मिलेगा, ठीक है। तो उसके बाद जैसे ही आपको ये एक्सप्रेशन मिलता है, मतलब ये रिलेशन मिलता है, अभी आपको डेंसिटी को इन्वॉल्व करना है। आप यहाँ पे डेंसिटी को कैसे इन्वॉल्व कर सकते हैं, राइट। आपको डेंसिटी को इन्वॉल्व करना पड़ेगा। तो यहाँ से ये जो एक्सप्रेशन आया है, तो यहाँ से आपको स्मॉल एम आ जाता है। स्मॉल एम कितना आएगा, small m will be equals to two K by G capital M into small r, ये आ गया स्मॉल एम, राइट। और वंस ये स्मॉल एम, बिकॉज मैं, मैं इस ये एक्सप्रेशन को के के टर्म में क्यों लिख रहा हूँ, बिकॉज आपको जो ऑप्शंस दिए हैं वो ऑलरेडी के के टर्म में दिए हैं, है ना। और हमें actually rho by small m पूछा गया है, तो यहाँ पे रो का इन्वॉल्वमेंट कैसे होगा बता सकते हैं हम? यहाँ पे रो को आ, कैसे इन्वॉल्व करेंगे? हम्म?
कैपिटल एम को रो के फंक्शन में लिखे।
हाँ, कैपिटल एम को रो के फंक्शन में लिख सकते हैं। अच्छा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा?
कैपिटल एम को इंटीग्रल जीरो से R four pi R square rho R D R लिख सकते।
हाँ ठीक है, ये बिल्कुल सही है। हम अभी जो है, जो कैपिटल एम है, क्योंकि मैंने ये जो मास को कैपिटल एम बोला था, सो कैपिटल एम को हम इंटीग्रल में रिप्रेजेंट कर सकते हैं और वहां से आप रो के एक्सप्रेशंस आपको मिल जाएंगे। समझ पा रहे हैं सभी लोग? तो उसमें आपको उसमें रो का इन्वॉल्वमेंट दिख जाएगा। हाँ, समझ पा रही है ना सबको?
Yes sir.
हाँ, तो क्या है, आपको जो लिंकिंग है, जो इंटरलिंकिंग है क्वेश्चन में, उसको ऑब्जर्व करना बहुत जरूरी है। वो ऑब्जर्वेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, राइट? आप ये कर सकते हैं, या तो क्या हो रहा है यहाँ पे स्मॉल एम जो है ना, ये पार्टिकल का मास है, उन्होंने जैसे दिया स्मॉल एम पार्टिकल का मास दिया और ये पार्टिकल का मास को ऐसा एक्सप्रेस किया। आ, मान लेते हैं कि आप, आप और एक तरीके से करना चाहते हो, इसका अल्टरनेट अप्रोच भी है। जैसे कि अन्वय ने बताया कि हम क्या कर सकते हैं, कैपिटल एम को रो के टर्म में लिख सकते हैं, हाँ, क्योंकि रो जो है ये मास डेंसिटी है, डेंसिटी है तो उसको ऐसा एक्सप्रेस कर सकते हैं। या तो और एक वे में भी आप इसको एक्सप्रेस कर सकते हो बच्चों। जैसे यहाँ पे क्या करेंगे, हम कैपिटल एम को एक्सप्रेस करते हैं। यहाँ से कैपिटल एम कितना आएगा, कैपिटल एम जो है that will be equals to two K R divided by G into small M, right. So capital M जो है वो मास, वो मास वेरी करेगा जब स्मॉल आर वेरी करेगा। ये आप बात को समझिए, है ना। जैसे स्मॉल आर वेरी करेगा तो कैपिटल एम भी वेरी करेगा, इसलिए कैपिटल एम को हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं। आप कैपिटल एम को डिफरेंशिएट करोगे, डेरिवेटिव करोगे, तो फिर आपका थोड़ा लंबा प्रोसीजर, प्रोसीजर जो है ना वो बच जाएगा, शॉर्टकट में कर सकते हैं। अगर आपको कैपिटल एम ये एक्सप्रेशन मिल गया है, ये हमें मिल गया कैपिटल एम, तो हम इसको क्या मिला हमें, two K R by G M, है ना। So capital M, capital M is equal to K R by G small M. अगर मैं दोनों तरफ डेरिवेटिव करूं, मतलब डिफरेंशियल लेते हैं दोनों तरफ, तो क्या मिलेगा, dm will be equals to two K by G small m, क्योंकि स्मॉल एम इस पार्टिकल का मास, वो तो कांस्टेंट आएगा, इंटू डी आर, ऐसा लिख सकता हूं। और ऐसा लिख के आप डीएम को रो इंटू डीवी लिख सकते हैं। So rho dV will be two K by G small m into D R, और डीवी को क्या ऐसा लिखा जा सकता है, four pi R square into D R, क्योंकि आपको स्फेरिकल डिस्ट्रीब्यूशन बताया गया था, है ना।
Four pi r square into d r is equal to two k by G M into d r. देखिए तो यहाँ पे क्या होगा, डी आर और डी आर कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से आपको रो बाई एम मिल जाएगा, यहाँ से आप डी आर कैंसिल कर देंगे, तो ये के, अ, जस्ट डिफरेंशिएट करके हम शॉर्टकट वे में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे डी आर डी आर क्या हो गया, कट हो गया, ठीक है। और यहाँ से हमें क्या मिलेगा, दिस इंप्लाइज हमें रो बाय एम ये पूछा गया था, मेरे हिसाब से हमें क्या पूछा गया था, यस रो बाय एम, और वो यहाँ से आपको आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। तो रो डिवाइडेड बाय एम यहाँ से इधर चला जाएगा, इस तरफ आ जाएगा, तो क्या एक्सपेक्टेशन मिलेगा, कौन सा ऑप्शन, अ, करेक्ट आ रहा है देखिए इससे, अ, जो है, हाँ pi r square m square g आ रहा है ऑप्शन, देखो
A answer.
कौन सा ऑप्शन सही आ रहा है, देखो
A.
ए ऑप्शन आएगा, right, A will be the right option to this question. तो हाँ
सर सर यहाँ पे रो को कांस्टेंट माना है क्या हमने, मतलब दिया
हाँ रो जो है ना यहाँ पे लिखा है ना, rho is constant in time, ऐसा लिखा रखा है। हम्म? तो हमें हाँ टाइम के रिस्पेक्ट कांस्टेंट है, स्पेस के रिस्पेक्ट नहीं।
आर पे वैरी कर सकते हैं ना
स्पेस मतलब देखो एक स्पेस कोऑर्डिनेट होता है और एक टाइम होता है, टाइम के रिस्पेक्ट रो कांस्टेंट दिया है, हैं? ठीक है।
सर, तो डिफरेंशिएशन से बाहर कैसे निकाला रो?
डिफरेंशिएशन हम यहाँ पे टाइम के रिस्पेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे जो है ये जो आपको लिखा गया है ना, ये देखो डीएम, यहाँ पे डीआर लिखा है ना, तो इस तरीके से हमने डिफरेंशिएशन किया है। तो यहाँ पे आप बोल रहे हैं कि ये जो रो है कहाँ पे, कहाँ पे
रो रो आर है ना, तो डिफरेंशिएशन में रो नहीं था।
डीएम को रो डी भी लिखा ना, या ये वाला डिफरेंशिएशन पूछ रहे हैं, ये
हाँ।
हाँ।
वाला, यहाँ डीएम को, अ, डीआर लिखा, यहाँ पे टू के जीएम इसको बाहर निकाला, इसको बाहर निकाला गया है, ठीक है। आप क्या पूछ रहे हैं आप सुमित?
सर रो को डीएम के डिफरेंशिएशन में।
हाँ रो को, अ, डीएम को रो डी भी वो लिख सकते हैं क्या नहीं? रो वेरी करे या कांस्टेंट हो, आप बताइए। जैसे कि ये है, हम यहाँ पे छोटा सा थिकनेस ले रहे हैं ना, तो ये हमारा जो डीआर है ना, डीआर कौन सा है, ये डीआर, ये जो है इसको हम डीआर ले रहे हैं और इसको क्या ले रहे हैं, आर ले रहे हैं, ठीक है।
तो यहाँ, यहाँ पे जो रो है उसको रो लिख रहे हैं, तो ये जो वॉल्यूम है ये वॉल्यूम कितना आएगा, four pi R square D R. उससे, अ, तो डीवी को, अ, हम, अ, क्या लिख सकते हैं, four pi R square into D R, वो तो लिख सकते हैं ना।
Rho R.
उसमें वो रो वेरी करना, कांस्टेंट होना, उसे कुछ फर्क नहीं गिरता है।
हाँ, हाँ सर।
हाँ, तो क्वेश्चन का जो एनालिसिस है, मतलब आपको ऑन द स्पॉट जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो उसको, अ, ध्यान से स्टडी करना पड़ता है। अच्छा चलो और एक क्वेश्चन को मूव करते हैं। तो इसका आंसर ए आ गया, ये बिल्कुल सही है, तो आपको समझ में आ गया यहाँ पे आइडिया कैसे लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक से इसको पूछा गया है। जरा इस क्वेश्चन को बढ़िया से समझो, है ना। इलेक्ट्रोस्टैटिक से क्वेश्चन पूछा, a thin spherical insulating shell. Hmm, question को पढ़ लीजिए अच्छे से। तो इस क्वेश्चन को हमें कैसे जज करना चाहिए, आपको क्या लग रहा है इसको कैसे सॉल्व करना चाहिए? थिन स्फेरिकल शेल दिया है, स्फेरिकल इंसुलेटिंग शेल जिसका रेडियस कैपिटल आर है, और उन्होंने ये बताया कि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड चार्ज, उसका सरफेस का पोटेंशियल we not है, यहाँ पे we not दिया है सरफेस का पोटेंशियल, ठीक है, राइट। इसका मतलब आप डायरेक्टली we not को क्या लिख सकते हैं, क्या आप यहाँ पे we not को लिख सकते हैं, V naught is equal to one by four pi epsilon naught into Q by R, ऐसा लिख सकते हैं। और इसको शॉर्टकट में लिखने के लिए चलो के क्यू बाय आर लिख देते हैं, one by four pi epsilon को के मान लिया, ये आपको दिया है। अच्छा, होल बना दिया, hole with a small area alpha into four pi R square. अच्छा, alpha is very very less than 1 is made on the shell without affecting the rest of the shell. Which one of the following statements are correct? वो आपके यहाँ पे पोटेंशियल फील्ड इस सब के बारे में पूछा जा रहा है। Potential at the center of the shell is reduced by 2 alpha B naught. B naught क्या है? ये जो है ये ओरिजिनल पोटेंशियल है, जब होल बनाया नहीं था उस समय का पोटेंशियल है, ठीक है। फिर magnitude of electric field at the center of shell is reduced by this much. अच्छा, एक बार आप सोच के देखिए, अगर ये स्फेरिकल शेल है, ये स्फेरिकल शेल है और हमने यहाँ पे बनाया होल, ये होल बना दिया, एक छोटा सा होल बना दिया, समझा, एक छोटा सा होल बना दिया, तो उसका जो चार्ज है वो आपको डिटरमाइन करना पड़ेगा। टोटल चार्ज हमने क्यों मान लिया है, राइट। ये सेंटर है और सरफेस का पोटेंशियल we not वो हमने मान लिया के क्यू बाई कैपिटल आर। अब ये होल बनने की वजह से सेंटर में पोटेंशियल में क्या फर्क पड़ेगा, ये आपको पूछा जा रहा है। क्या लगता है बच्चों, जैसे हमने होल बनाया तो सेंटर में जो पोटेंशियल आएगा, पोटेंशियल तो स्केलर क्वांटिटी है, तो आपको ऐसा करना पड़ेगा कि पूरा स्फीयर का पोटेंशियल माइनस ये जो चार्ज निकल गया, ये चार्ज निकल गया ना, सब्ट्रैक्ट हुआ ना, इसलिए पोटेंशियल को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। चलो सेंटर को सी मान लेते हैं। आ, ये जो चार्ज निकल गया है इसको आप डी क्यू मान सकते हैं, इसको डी क्यू मान लिया गया। तो फिर एक्सप्रेशन में क्या मिलेगा आपको? आ, मेरे हिसाब से उसने उसका वैल्यू दिया है होल ऑफ स्मॉल एरिया कितना, alpha into pi r square, right? ये ऑलरेडी आपको दिया है। इसलिए क्या करना चाहिए, इसकी वजह से हम डी क्यू को क्या लिख सकते हैं, सिग्मा
बाय सिग्मा।
है, हाँ सिग्मा इनटू ये वाला एरिया, ये वाला एरिया आपको ऑलरेडी दिया है, ये जो दिया है alpha pi r square, sigma into alpha pi, sorry four pi r square, alpha into four pi r square, ये डी क्यू दे दिया। तो इस पोर्शन को आपको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। दैट मींस जो रिमेनिंग पार्ट बच गया है उसका पोटेंशियल क्या होगा, बीसी होगा original potential means K Q by R, K Q by R, इससे माइनस कर दीजिए K into D Q divided by R, चलेगा? ऐसा हम लिख सकते हैं। देखो आ, आप चाहें तो आप चार्ज को एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो इससे पोटेंशियल कितना रिड्यूस हुआ, हमें एक्चुअली आंसर वी नॉट के टर्म में चाहिए, इसका जो आंसर है हमें वी नॉट के टर्म में देना है। सो, अगर ये टोटल चार्ज है तो ये टोटल चार्ज टोटल पूरा एरिया में है, है ना, तो आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो K Q by R minus K into, इसको क्या ऐसा लिख सकते हैं, सिग्मा को क्या लिखा जा सकता है, हाँ सिग्मा को Q by four pi r square लिख सकते हैं, है ना, into alpha four pi r square.
अल्फा टाइम्स क्यू।
तो इसलिए हम इसको K into alpha Q divided by R ऐसा लिख सकते हैं, राइट? समझ पा रहे हो? तो जिससे आपको अभी इसका पोटेंशियल क्या मिलेगा, इसको अभी थोड़ा सा यहाँ पे कॉमन ले लेते हैं। सो कॉमन लेंगे तो यहाँ पे K Q by R into one minus alpha आएगा, और के क्यू बाय आर क्या है, वी नॉट है। So this will be V naught into one minus alpha. यह आएगा जो रिमेनिंग पोर्शन बच गया है उसका पोटेंशियल सेंटर में, पोटेंशियल स्केलर क्वांटिटी आपको डायरेक्टली मिल गया, ठीक है। सो वी सी। फिर उसने यहाँ पे फील्ड पूछा है, इलेक्ट्रिक फील्ड पूछा है, जो रिमेनिंग पार्ट बच गया है उसका फील्ड क्या होगा, उसके लिए आप क्या करोगे, क्या करना पड़ेगा?
नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो लेंगे सेंटर पे।
हाँ, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होता है, है ना। अगर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होता है इसलिए क्या होगा कि जितना उसका फील्ड है, जितना उस छोटा सा पार्ट का फील्ड है वही उसका आंसर आएगा। इसलिए अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेशन करना है तो आप यहाँ पे पुट कर सकते हैं। So E C electric field at the point C due to remaining portion, remaining portion का फील्ड कितना होगा, जितना उस पार्ट का फील्ड होगा उतना ही रिमेनिंग पोर्शन का फील्ड होगा, बिकॉज दोनों का फील्ड नेट जीरो आना चाहिए। इसलिए यह आएगा के उसका चार्ज कितना मिला, उसका चार्ज ऑलरेडी मिल गया है अल्फा टाइम्स क्यू, है ना। सो के into alpha times Q divided by R square, यह आएगा रिमेनिंग पार्ट का इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन, राइट। ऐसा अलग अलग तरीके से आपको ऑप्शन दे रखा है। The magnitude of electric field at the center of the cell is reduced by alpha V naught by 2R. क्या ये ऑप्शन सही है?
नहीं सर।
नहीं।
देखो ऑप्शन चेक करो, अब ऑप्शन चेक करो कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है। Ratio of potential at the center of the cell and at the point R by 2, ये वाला ऑप्शन देखो, सेंटर में, आ, सेंटर में और आर बाई टू पॉइंट में। अच्छा, उसने वो दोनों जगह में पोटेंशियल का रेशियो पूछ रहा है। अगर हम यहाँ पे और एक पॉइंट लेते हैं, जैसे ये पॉइंट, इसका डिस्टेंस उसने आर बाई टू दे दिया, तो यहाँ से आर बाई टू, यहाँ से भी क्या होगा, आर बाई टू होगा। तो ये पॉइंट का नाम ए दे देते हैं। सो ए के पास भी उसने पोटेंशियल निकाला रिमेनिंग पोर्शन की वजह से, तो ए के पास पोटेंशियल आप निकाल सकते हैं। सो पोटेंशियल एट ए आपको क्या लिखना पड़ेगा, पूरा स्फीयर का पोटेंशियल है ना, पूरा स्फीयर का पोटेंशियल में से इसका माइनस करना पड़ेगा। पूरा स्फीयर का पोटेंशियल क्या है, जो सरफेस में होता है वही अंदर होता है।
आपको तो पता है कि होलो स्फीयर है, जो सरफेस का पोटेंशियल होगा वही इनसाइड का होगा। इसलिए हम, अ, जैसे यहाँ पे सेंटर में किया ना, वैसे यहाँ पे करना पड़ेगा। हमें क्या करना पड़ेगा, के क्यू बाय आर, ये पूरा स्फीयर का पोटेंशियल इससे माइनस करना पड़ेगा के इंटू डी क्यू। डी क्यू मतलब क्या है, अल्फा क्यू डिवाइडेड बाई अभी आर के जगह आर बाई टू पुट करना पड़ेगा, ठीक है। सो जिसके कारण इस हिसाब से आपको, अ, ए पॉइंट के पास पोटेंशियल आ गया। ये कितना आता है बच्चों?
V naught one minus two alpha.
हाँ, we not one minus two alpha, सही है। ये टू ऊपर चला गया तो रेशियो, हाँ रेशियो तो आ गया, इसलिए वीसी बाय वी ए जो रेशियो है that will be equals to V naught, V naught cancel, तो वन माइनस अल्फा डिवाइडेड बाय वन माइनस क्या, टू टाइम्स अल्फा है क्या ऐसा ऑप्शन? यस, तो सी ऑप्शन देखो करेक्ट हो गया, राइट। सो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया। और बस आपको ये इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के क्वेश्चन है, सिंपल फील्ड पोटेंशियल उसका फॉर्मूला यूज करना है, बट, बट आपको काफी चालाकी से काफी केयरफुली काम करना पड़ता है, ठीक है। थोड़ा सा भी सोच में गड़बड़ी हुआ तो रॉन्ग हो जाता है। तो ऐसा पोटेंशियल निकाल सकते हैं, फील्ड निकाल सकते हैं। फिर लास्ट को कुछ तो पूछ रहे हो, लास्ट को पूछ रहा है कि the magnitude of electric field at a point located on a line passing through hole and shell center and at a distance 2 r from, अच्छा अच्छा अच्छा, वो भी आप कर सकते हो। वो पूछ रहा है कि और एक पॉइंट उसने थोड़ा बाहर लिया, बाहर लिया मतलब वो पॉइंट कहां पे लिया, टू आर डिस्टेंस में ले लिया। मतलब यहां से हम एक पॉइंट लेते हैं, जैसे यहां ले लिया पॉइंट, देखो यहां पे एक पॉइंट लिया और उस पॉइंट के पास समझिए पॉइंट का नाम पी दे दिया, राइट। उस पॉइंट के पास उसने आपको पूछ रहा है, उस पॉइंट के पास आपको पोटेंशियल फील्ड से पूछ रहा है, है ना, क्योंकि डिस्टेंस टू आर हो गया है, ये distance R plus R two R हो गया है। तो मेथड बिल्कुल सिमिलर है, बिल्कुल सिमिलर मेथड है, उसी मेथड से आपको फाइंड करना पड़ेगा और आप फाइंड आउट कर सकते हैं। आउटसाइड का फॉर्मूला लगाना है आपको, आउटसाइड का फॉर्मूला लगाना है। तो आप देखना कि डी ऑप्शन सेटिस्फाई नहीं होता है, बिल्कुल उसी मेथड से आपको कैलकुलेशन करना है, है? समझ में आ गया? चलिए बच्चों ऐसा ही नेक्स्ट क्वेश्चन को प्रोसीड करते हैं। आ, ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन, आ, का इंफॉर्मेशन अच्छे से समझ लीजिए। जैसा आपको दिया है current carrying wire heats metal rod. अब पहला स्टेटमेंट देखो, वो क्या बता रहा है कि करंट कैरिंग वायर ये एक मेटल रॉड को हीट करने में इस्तेमाल किया जा रहा है।
मेटल रॉड को हीट करने में इसको यूज किया जा रहा है। The wire provides a constant power. हाँ, ये इंफॉर्मेशन देखो, वायर जो है कांस्टेंट पावर प्रोवाइड कर रहा है। पावर कांस्टेंट का मतलब क्या? कांस्टेंट रेट में ये एनर्जी सप्लाई कर रहा है। किसको? रॉड को। The metal rod is enclosed in an insulator container. अच्छा, रॉड को एक इंसुलेटर कंटेनर में रखा गया है। It is observed that the temperature in the metal rod changes according to this relation. इस रिलेशन के हिसाब से उसका टेम्परेचर चेंज हो रहा है, right? Uh, where beta is a constant, यहाँ पे आपको जो बीटा दिया है, so here beta is taken as constant. ये जो है ये कांस्टेंट है, इसको कांस्टेंट ट्रीट कीजिए। The heat capacity of metal is what? Uh, हमें एक्चुअली इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है हीट कैपेसिटी। स्टूडेंट्स, कभी-कभी जल्दीबाज में हम लोग भूल जाते हैं कि जैसे हीट कैपेसिटी क्या होता है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या होता है, दोनों में डिफरेंस है। जब हम स्पेसिफिक हीट का बात करते हैं तो यूनिट मास का बात चलता है, पर हीट कैपेसिटी बोलेगा तो पूरा बॉडी को समझता है, आपको पता होगा, है ना। सो, इस क्वेश्चन में आप लोग क्या करेंगे, कोई बताएगा कौन सा आइडिया यहाँ पे लगना चाहिए? हीट कैपेसिटी का एक्सप्रेशन क्या था ये तो आप बताओ। हम हीट कैपेसिटी को एच मान लेते हैं, क्या इसको D Q by D T लिख सकते हैं? हीट कैपेसिटी का मतलब क्या होता है कि amount of heat required to raise temperature of whole body by unit range. ये हीट कैपेसिटी का डेफिनेशन है। तो बस यहाँ से आप कर सकते हो। और थोड़ा सा यहाँ पे टेम्परेचर का वेरिएशन दिख रहा है, T naught one plus beta T to the power one by four, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे थोड़ा सा कैलकुलस का आइडिया लगेगा। हाँ, ऐसा लग रहा है। यहाँ से डी क्यू, डी क्यू आ जाएगा H into D T, right? D Q H into D T आएगा। uh, ये स्मॉल टी नहीं है, कैपिटल टी है, ठीक है, टेम्परेचर वाला, समझ पा रहे हो? और आ, हमें फाइनली एच पूछा गया है और ये पूरा इंफॉर्मेशन का अच्छे से देखिए, इस इंफॉर्मेशन के हिसाब से हमें काम कैसे करना चाहिए सोचिए। हम अगर दोनों तरफ टाइम को डिवाइड करें तो आपको पावर मिलेगा। वैसे भी उन्होंने, उन्होंने क्वेश्चन में पावर का बात किया है और उन्होंने पावर को कांस्टेंट कर दिया। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, पावर इज कांस्टेंट है। तो अगर मैं ऐसे करूं, मतलब डी क्यू को डी टी में डिवाइड करूं तो ये हो जाएगा एच इंटू डी बड़ा टी बाय डी छोटा टी। छोटा टी टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है।
ऐसा सोचिए कि dt टाइम में dq हीट वो एक्सेप्ट कर रहा है, जिसके कारण ये हो गया पावर, ये क्या हो गया, पावर हो गया। So h into d by dt of, ये तो कैपिटल हमको दिया है, ये तो दिया है T naught one plus one plus beta small t to the power one by four, समझ पा रहे हो? तो ये जो एक्सप्रेशन है इसको हमें डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए और वहां से आपको h मिल जाएगा। ऑप्शन में भी ये जो ऑप्शन दिया है उसी के टर्म में दिया है। So बस you have to differentiate this expression और इससे आपको h find out, h find out कर सकते हैं। समझ में आ गया? तो यहाँ पे वन का तो डेरिवेटिव जीरो होने वाला है। ये देखो t to the power one by four, ये one by four t to the power one by four minus one, ये माइनस थ्री बाई फोर आएगा। कौन सा ऑप्शन आपको लग रहा है ये सही होगा? देख लीजिए, अगर हम इसको डिफरेंशिएट करते हैं, ठीक है, आफ्टर डिफरेंशिएशन आपको इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट मिलेगा?
ए आएगा।
तो T raise to three by four को वापस डालना ऊपर से।
ए, हाँ, T raise to three by four को वापस डालेंगे।
हाँ,
हाँ,
वापस डालना पड़ेगा, यस, क्योंकि वो यहाँ माइनस करके, क्योंकि ये जो ऑप्शन दिया है ना, ऑप्शन को देखो, ये t is equal to T naught plus T naught beta t to the power one by four, तो यहां से t माइनस टी नॉट कितना आएगा, T naught beta t to the power one by four. हाँ, तो यहां से उसको पुट करना पड़ेगा, यहां से एक एक्सप्रेशन आएगा कि t to the power one by four is equal to, is equal to t minus T naught, t minus T naught, ठीक है, divided by beta T naught. तो ये, ये भी आपको यहाँ पे यूज करना पड़ेगा, उसके बाद आपके एक्सप्रेशन आ जाएगा, क्योंकि आंसर में आपको स्मॉल टी कहीं दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो इससे राइट आंसर कौन सा लग रहा है बच्चों
ए।
जरा?
A answer.
हम्म, क्या आंसर है? Four P T minus T naught इसका होल क्यू, हाँ बिल्कुल सही है। ये वैल्यूज को यहाँ पुट करने के बाद फाइनली आपका आंसर आएगा ये आंसर, ये बिल्कुल सही है।
A will be the right answer. तो दैट मीन्स देखो, अगर आप यहाँ पे dt डिवाइड नहीं करोगे तो आप उस स्टेप में पहुँच नहीं पाओगे। तो ये स्टेप में, ये स्टेप से ये स्टेप में पहुँचना ही आपके लिए इंपॉर्टेंट था, तभी तो आपका पावर इन्वॉल्व होगा ना, जो चीज दिया है उसको इन्वॉल्व कैसे करेंगे, है ना, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन को मूव करते हैं। रेडियो एक्टिव सैंपल, मतलब ये रेडियो एक्टिविटी से क्वेश्चन पूछा गया है, न्यूक्लियस चैप्टर से क्वेश्चन पूछा गया है। आ, ध्यान से देखिए, कभी-कभी आपको पता है कि कोई भी एक अनस्टेबल न्यूक्लियाई खुद को स्टेबल करने के लिए अल्फा बीटा गामा डीके आपको याद होगा रेडियो एक्टिविटी, ओके। सो एक न्यूक्लियस, आ, दो, आ, डीके मोड में खुद को डिसइंटीग्रेट कर सकता है, समझ पा रहे हो? ऐसे भी हो सकता है। ऐसे कुछ इंफॉर्मेशन दिया है, एक रेडियो एक्टिव सैंपल दे दिया, जैसे कि पोटेशियम 1940 न्यूक्लियाई, ये देखो either decay into calcium with decay constant दे दिया, लैम्डा 1 दे दिया, और decay into argon with decay constant this much, मतलब आपको लैम्डा 1 दे दिया, लैम्डा 2 दे दिया। ऐसा प्रॉब्लम में आप इमीडिएटली लैम्डा इफेक्टिव निकालो। जब एक, एक न्यूक्लियस का दो डीके मोड होता है तो आपको क्या करना पड़ता है पता होगा आपको, है ना। सो दैट मीन्स यहाँ पे जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस से पोटेशियम, ये पोटेशियम न्यूक्लियस का दो हमें डीके मोड दिख रहा है, ओके। एक डीके मोड में वो कैल्शियम प्रोड्यूस कर रहा है और एक डीके मोड में आर्गन प्रोड्यूस हो रहा है। इसका लैम्डा 1 डीके कांस्टेंट और इसका लैम्डा 2 डीके कांस्टेंट है। बच्चों आपको पता है ऐसा प्रॉब्लम में आपको लैम्डा इफेक्टिव के लिए क्या करना पड़ता है, लैम्डा 1 प्लस लैम्डा 2 करना पड़ता है, है? ठीक है। और ऐसे करके फिर आप वही फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए। जो नंबर ऑफ अनडिकेड न्यूक्लियाई है, आपको इसका फॉर्मूला पता है कि n is equal to n naught e to the power minus lambda t। हमें एग्जैक्टली यही एक्सप्रेशन यूज करना है, बट लैम्डा के जगह हमें लैम्डा इफेक्टिव पुट करना पड़ेगा, राइट। एक्सपोनेंशियल वेरिएशन को लेके ये जो एक्सप्रेशन है, राइट, सो इसलिए यहाँ पे ये वाला एक्सप्रेशन आपको यूज करना पड़ेगा। और भी कुछ इंफॉर्मेशन इस क्वेश्चन में दिया है, देखिए आ, ये वाला स्टेटमेंट देखो, if, if the ratio of sum of stable calcium and argon nuclei to radioactive potassium nuclei is 99, the value of T is what? आपको स्मॉल टी पूछा जा रहा है।
ओके, न्यूक्लाई इन टाइम, ये देखो time t into ten is to nine years दिया है टोटल टाइम। इसका मतलब हमें समझना पड़ेगा जो कैल्शियम, कैल्शियम और आर्गन प्रोड्यूस हो रहे हैं, जो प्रोडक्ट न्यूक्लाई प्रोड्यूस हो रहे हैं, ऐसा इंफॉर्मेशन दिया है कि दे आर स्टेबल न्यूक्लाई, ठीक है। तो 99, 99 जो दिया है ये कौन सा रेशियो दिया है, ये अगर आप समझ गए तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। ऐसा मान लीजिए कि पहले एन नॉट न्यूक्लाई था, पहले जो के है पोटेशियम है उसका एन नॉट न्यूक्लाई था, तो आपको इस क्वेश्चन में जो इंफॉर्मेशन दिया है वो दिया है एन नॉट माइनस एन। अच्छा, एन नॉट माइनस एन क्या बताओ, एन नॉट क्या था जब टाइम जीरो था उस समय अनडिकेड न्यूक्लाई था, तो टी जीरो पे अनडिकेड न्यूक्लाई एन नॉट था, किसी भी टाइम में अनडिकेड न्यूक्लाई एन है, तो एन नॉट माइनस एन क्या रिप्रेजेंट करेगा, वो रिप्रेजेंट करेगा कितने डीके हो गया, है ना, डीके हो गया तो वो आएगा N naught minus N divided by N. N का मतलब है अभी कितना अनडिकेड स्टेट में है, वो आपको 99 दिया है स्टूडेंट्स। जरा सोच लो ये दिया है क्या नहीं, सोचिए, ये आपको 99 दिया है, यानी N naught by N minus one आपको 99 दिया है। सो इससे आपको एन नॉट बाय एन मिल गया 100, या एन बाय एन नॉट मिल गया 1 बाय 100। अच्छा, ये रेशियो इन्होंने दे दिया है, एन बाय एन नॉट दे दिया 1 बाय 100। तो यहाँ पे अगर हम पुट करते हैं सो 1 by 100 will be equals to e to the power minus lambda 1 plus lambda 2 into t. बस आपको लैम्डा 1 का वैल्यू दिया है, लैम्डा 2 का वैल्यू दिया है, आपको यहाँ पे पुट करना है, कैलकुलेशन करना है, आपको एल एन को इन्वॉल्व करना है, लॉग को इन्वॉल्व करना है। देखिए, सो लैम्डा 1 आपको यहाँ पे दिया है, देखो लैम्डा 1 दिया है 0.5, सॉरी 4.5 इंटू टेन इज टू माइनस टेन, ये 0.5 इंटू टेन इज टू माइनस टेन, दोनों को ऐड करेंगे तो 5 इंटू टेन इज टू माइनस टेन आएगा। कैसे करोगे, इसका सोल्यूशन कैसे होगा,
अभी लॉग ले लेंगे दोनों साइड।
लॉग ले लेंगे, यस लॉग ले लेंगे तो आराम से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। सो वन बाई हंड्रेड, one by Hundred is equal to आपको e to the power minus ये आएगा 5 into ten to the power minus ten into t, ऐसा लिखना पड़ेगा।
B answer.
दोनों तरफ लॉग लेना है, लॉग लेके सॉल्व कर दीजिए, है ना, आफ्टर सॉल्विंग आपको टी मिल जाएगा। इसे कौन सा ऑप्शन मिलता है बच्चों,
nine point two. B answer.
आ, हाँ, ये आप सही बता रहे हैं, इससे आपका आंसर बी आ जाएगा, ठीक है। सो दैट मीन्स देखो, जैसे आपके, अ, जैसे JEE-Advanced में हमेशा आपने देखा होगा, हमेशा न्यूक्लियस से क्वेश्चन तो पूछा जाता है, है ना, न्यूक्लियस हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। और ज्यादातर केस मैंने देखा कि रेडियो एक्टिविटी से ज्यादा क्वेश्चन पूछते हैं। और कैसा है कि JEE-Advanced के क्वेश्चन में ऐसा डायरेक्टली स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन नहीं आएगा, थोड़ा सा आपको जैसे यहाँ पे दो, अ, वे ऑफ डीके मोड दे दिया, इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये देखो, ये बड़ी अच्छी क्वेश्चन है। यहाँ पे सरफेस टेंशन या कैपिलरिटी उसको लेके क्वेश्चन पूछा गया है। इस क्वेश्चन में उन्होंने दो कैपिलरी ट्यूब लिया है, यहाँ पे दो कैपिलरी ट्यूब है, आपको दिख रहा है अच्छे से। ये दोनों कैपिलरी ट्यूब को अच्छे से ध्यान से अगर आप समझेंगे तो यहाँ पे ये ट्यूब टी वन है, ये ट्यूब टी टू है, और पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिया है। कैपिलरी ट्यूब का रेडियस 0.2 मिलीमीटर दिया है और is made by joining T1 and T2, और they have different angle of contact. एक का एंगल ऑफ कांटेक्ट 0 है और एक का एंगल ऑफ कांटेक्ट 60 डिग्री है। Capillary tube is dipped into water with different configuration. एक बार ऐसे डाला और एक बार उल्टा करके डाला, समझ पा रहे हो? हाँ, मतलब उसने क्या किया, ऐसा दो दोनों के ऐसा मिला के एक ट्यूब बनाया, ऐसे दोनों को मिलाया। सो एक बार, एक बार ऐसे डाला और एक बार इसको ऐसा उल्टा करके रिवर्स करके फिर डाला उसने। तो केस वन में क्या हो रहा है, केस वन में टी वन नीचे और टी टू ऊपर है, और केस टू में टी टू नीचे और टी वन ऊपर है, ऐसा कर दिया उसने, ठीक है। टी वन, तो आप सबसे पहले क्या करें, ऐसा क्वेश्चन में क्या करना पड़ेगा, जो टी वन है टी टू है, अगर इसको इंडिविजुअली इस्तेमाल किया जाए तो कितना हाइट राइज करेगा आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। कैपिलरी ट्यूब में जब लिक्विड राइज करता है उसका हाइट का फॉर्मूला तो आपको याद होगा, है ना। सो इसलिए फॉर टी वन अगर हम अकेला टी वन यूज करते हैं, सपोज हमने सिर्फ टी वन यूज किया, राइट, सिर्फ टी वन अगर हम यूज करते हैं, जो हाइट आएगा एच वन, फॉर्मूला क्या है, two T cos theta divided by R rho g. आपको सरफेस टेंशन यहाँ पे दिया है वाटर का, अगर आप कैलकुलेशन करते हैं तो कितना आता है बच्चों, उसको आप कैलकुलेशन करके देखना कि ये अराउंड 7.5 आता है क्या?
7.5, यस.
हाँ, इसको मैं कैलकुलेशन करके देख रहा था कि इससे ना आप करके देखना, ये सारे वैल्यूज पुट करके देख लीजिए, आपको करीब 7.5 सेंटीमीटर आता है। सिर्फ T1 को इस्तेमाल करेंगे तो इतना आएगा। अच्छा, T1 के लिए एंगल ऑफ कांटेक्ट उन्होंने 0 डिग्री दिया है, ये देखो 0 डिग्री, बट T2 के लिए एंगल ऑफ कांटेक्ट अलग है। एंगल ऑफ कांटेक्ट अलग क्यों है? बिकॉज उसका मटेरियल अलग है, अलग मटेरियल में बना रखा है। इसलिए ऐसा ही अगर हम T2 कैपिलरी ट्यूब को इस्तेमाल करते हैं तो हाइट वही फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। ये करीब करीब कितना आएगा? कॉस 60 था, अभी कॉस 0 1 आ जाएगा।
3.75।
3.75.
हाँ, 3.75 सेंटीमीटर, सही बता रहे हैं। ओके, चलो अभी हम क्या करते हैं, केस वन, मतलब ऐसा डिप करते हैं, ऐसा डिप करते हैं तो क्या होगा बताओ? अगर ऐसा डिप करेंगे, इसमें पानी कितना राइज कर सकता है? 7.5। और ध्यान से देखो, the correction is the height of water column raised due to water and different both cases. Okay, अरे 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 अरे, आपके के करेक्शन आपने पढ़ा होगा, मिनिस्कस के नीचे का पानी को हमने नेग्लेक्ट किया था, याद करो। जब ये फॉर्मूला हमने डिराइव करते हैं, इस फॉर्मूला को डिराइव करते टाइम मिनिस्कस के जस्ट नीचे जो वाटर है उसका वेट को लेना हम नहीं लेते हैं, मतलब उसको नहीं लेते हैं, तो ये फॉर्मूला आता है। तो ये लिखा है कि correction in the height of water column raised in the tube due to weight of water contained, ये देखो weight of water contained in the meniscus will be different for different both cases. Different होगा या नहीं बोलो? डिफरेंट होगा, बिकॉज दोनों मिनिस्कस जो बनेगा, एक मिनिस्कस बनेगा हेमिस्फेरिकल, हेमिस्फेरिकल बनेगा, जिसमें हेमिस्फेरिकल मिनिस्कस बनेगा, जैसे कि ये देखो, सपोज मिनिस्कस ऐसे बनेगा, तो मिनिस्कस के नीचे जो वाटर है वो ये आएगा, ये आएगा मिनिस्कस के नीचे का वाटर। तो इस केस में थीटा कितना जीरो है, और थीटा अगर 60 डिग्री आएगा वो कुछ ऐसे होगा, देखो तो ये तो अलग होने वाला ही है, थीटा 60, थीटा 60 और थीटा जीरो, यहाँ पे थीटा जीरो डिग्री है और यहाँ पे थीटा 60 डिग्री है, देखा? तो थीटा जीरो में मिनिस्कस के नीचे पानी का वेट और थीटा 60 में अलग आएगा, मतलब ये कुछ सही बोल रहा है, ये ऑप्शन करेक्ट है।
समझ पा रहे आप? तो क्योंकि एंगल ऑफ कांटेक्ट अलग है, इसलिए मिनिस्कस के नीचे का जो पानी रहेगा उसका मास अलग आएगा। अच्छा, अगला ऑप्शन देख लेते हैं। फॉर, uh, नेक्स्ट ऑप्शन दिया है फॉर केस टू, दूसरा केस मतलब ये वाला case, if the capillary joint is 5 centimetre above water surface, अच्छा ये 5 सेंटीमीटर ऊपर है, तो height of water column raised in the tube will be 3.75 centimetre. क्या बी ऑप्शन सही है?
हाँ सर।
Yes sir.
यस।
अरे बी ऑप्शन में क्या बोल रहा है कि जॉइंट जो है ये 5 सेंटीमीटर ऊपर है, 5 सेंटीमीटर ऊपर है जॉइंट, मतलब ये जो जॉइंट है ये 5 सेंटीमीटर ऊपर है। अरे स्टूडेंट्स देखो ना, टी टू में कितना हाइट राइज कर रहा है, टी टू में हाइट राइज कर रहा है 3 पॉइंट कितना 75, और जॉइंट 5 सेंटीमीटर ऊपर है, तो ये तो आराम से 3.75 होगा ना, है ना। अगर ऐसा रखेंगे तो पानी जो है यहां तक राइज कर जाएगा, 3.75 तक राइज कर जाएगा, और ये सही बोल रहा है, मतलब बी ऑप्शन करेक्ट है, ए भी करेक्ट है और बी भी करेक्ट है। समझ में आ रही है बच्चों? है? क्योंकि अभी कैसा जो ट्यूब बनाए हैं, देखो सेकंड ऑप्शन कुछ ऐसा है, सेकंड ऑप्शन कुछ ऐसा है, ये देखो नीचे का ट्यूब है, ये ऊपर का ट्यूब है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये ट्यूब है, ऊपर का ट्यूब है, है ना, नीचे टी टू है और ऊपर टी वन है। जैसे पानी में इसको डाल देगा, जैसे पानी में डाल देगा तो क्या होगा, टी टू में मैक्सिमम कितना हाइट राइज हो सकता है, 3.75 सेंटीमीटर, और ये जॉइंट कितना हाइट ऊपर है, कितना बोला, 5 सेंटीमीटर। तो जॉइंट 5 तक है ना, तो पानी जॉइंट तक क्या पहुंच पाएगा? नहीं, पानी बस यहां तक राइज करेगा, टी टू पानी यहां तक राइज करेगा, और या, ये जो है ये हाइट कितना होगा आपको पता है, ये होगा 3 पॉइंट कितना 75 सेंटीमीटर। तो ये केस 2 है, ये केस 2 को लेके ऑप्शन बनाया। जज करना पड़ता है, हर ऑप्शन को अच्छे से जज करना पड़ता है। सब बच्चों देखिए, इसके लिए आ, ये क्वेश्चन जो है ये मोर देन वन ऑप्शन में आया है। JEE-Advanced में ये जैसा ये more than one option correct question जो आते हैं ये मोस्टली पार्शियल मार्किंग रहता है, पार्शियल मार्किंग रहता है। अगर आपने पूरा सही कर दिया तो 4 मार्क मिलेगा, आ, अगर आपने आ, 4 में से 3 सही कर दिया तो 3 मार्क मिलेगा, ऐसा वो लिखा रहता है, आपको पूरा इंफॉर्मेशन दिया रहता है कि पार्शियल मार्किंग कैसा होगा, उसके भी इंफॉर्मेशन आपको दिया रहता है। तो ये मोर देन वन ऑप्शन में हमने देखा ए भी करेक्ट, बी भी करेक्ट। अच्छा सी देखो, सी में क्या बोल रहा है, for case 1 if the joint is kept at 8 centimetre केस वन में कुछ बोलना चाहता है। सो केस वन में joint is kept at 8 centimetre above the water surface, the height of column in the tube will be 7.5 centimetre. ये भी तो सही लग रहा है, 7.5 तक जा सकता है। मतलब सी ऑप्शन में क्या बोल रहा है कि उसने ट्यूब को ऐसे रखा, सपोज नीचे T1 है, सपोज हमने यहाँ पे नीचे क्या कर दिया, T1 ले लिया, ऊपर T2 ले लिया, ऐसे कर दिया। सो ये है T2 और नीचे T1। देखिए T1 जो ट्यूब है उसमें लिक्विड आई मीन वाटर 7.5 सेंटीमीटर तक ऊपर जा सकता है। और उसने ना हमको इंफॉर्मेशन दे रहा है कि ये जो जॉइंट है ये 8 सेंटीमीटर ऊपर है और इसमें पानी यहां तक चला जाएगा। अभी पानी यहां तक चला जाएगा क्योंकि ये 7.5 सेंटीमीटर तक ऊपर जा सकता है और जॉइंट उसके ऊपर है, इसलिए जॉइंट तक नहीं पूछ पाएगा। मतलब ये ऑप्शन क्या है, सही है। ये केस वन का ऑप्शन है, केस वन को लेके ये ऑप्शन बनाया, इसलिए जो, जो ऑप्शन सी है वो भी क्या होगा, करेक्ट होगा। तो इस क्वेश्चन के हिसाब से A correct, B correct, C भी करेक्ट है। बच्चों क्या डी करेक्ट लग रहा है? डी ऑप्शन जरा पढ़िए, डी में कुछ इंफॉर्मेशन दे रहा है। Case one, if capillary joint is 5 centimetre above water surface, अच्छा, then the height of water column raised in the tube will be more than 8.75 centimeter. क्या डी ऑप्शन आपको सही लग रहा है? क्या लगता है डी ऑप्शन सही होना चाहिए या गलत होना चाहिए? डी ऑप्शन सही होना चाहिए या गलत होना चाहिए, क्या लग रहा है आपको?
नहीं होना चाहिए, वो जॉइंट के ऊपर नहीं जाएगा,
हाँ, जॉइंट के ऊपर कैसे आएगा?
वो मेनिस्कस चेंज कर लेगा रेडियस अपना।
हाँ, क्योंकि क्या होगा, अभी T1 में एंगल ऑफ कांटेक्ट क्या बोला था, जो T1 है ना, T1 में एंगल ऑफ कांटेक्ट क्या दिया था हमको, क्या दिया था बच्चों,
Zero. Zero degree.
जीरो दिया था। जब तक यहां रहेगा तब तक यहां पे एंगल ऑफ कांटेक्ट जीरो होगा। और T1 में मैक्सिमम 7.5 सेंटीमीटर तक पहुंच सकता है, मैक्सिमम वहां तक पहुंच सकता है। अब वो बोल रहा है कि अगर जॉइंट, अभी वो इंफॉर्मेशन कैसे दे रहा है कि जो जॉइंट है ना, जॉइंट को उसने सिर्फ 5 सेंटीमीटर रखा, मतलब जॉइंट यहां है, ये कैसे होगा? ये तो बड़ा अजीब सा सिचुएशन आ गया। ये उसने बोला 5 सेंटीमीटर और नीचे T1 है, ऊपर T2 है, पानी, पानी टी वन में मैक्सिमम 7.5 तक चढ़ सकता है, बट वो प्रॉब्लम क्या है, जॉइंट यहाँ है, उसके बाद टी टू आ जाएगा, टी टू आ गया तो इमीडिएटली एंगल ऑफ कांटेक्ट क्या होगा, बदल जाएगा, बिकॉज टी टू में एंगल ऑफ कांटेक्ट 60 डिग्री है। तो क्या पानी, अ, इसको क्रॉस करके ऊपर जा पाएगा? बोलो,
नहीं सर।
पानी क्रॉस करके जा ही नहीं पाएगा। वो क्या करेगा, जॉइंट तक ही रहेगा और खुद का मिनिस्कस को क्या करेगा, क्या करेगा, एडजस्ट कर लेगा, खुद का मिनिस्कस एडजस्ट कर लेगा।
रेडियस।
तो इसलिए मतलब, अ, ये, ये जो ऑप्शन है ना जो इन्होंने दिया है कि इन्होंने क्या बोला कि वो जॉइंट को क्रॉस करके, अ, 8.75 तक चला जाएगा, तो ये, ये रॉन्ग ऑप्शन है। ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर आएगा ए, बी और सी। ठीक है, ये इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। चलिए, तो कैपिलरी ट्यूब को लेके ये वाला क्वेश्चन हमने डिस्कशन किया।
अ, सर इसमें एक डाउट था।
हाँ, क्या डाउट था पूछे।
अगर ऐसे उल्टा होता, नीचे टी टू होता और उसका जॉइंट अगर 3.75 से नीचे होता तो वाटर टी वन तक राइज करता ना?
अगर ये ऐसे होता है ना, जैसा आप बता रहे हो, नीचे आएगा टी टू है ना,
हाँ। और उन कैपिलरीज का जॉइंट, अ, 3.75 से नीचे है,
हाँ हाँ हाँ, ये वाटर, तो आपने इसको कितना बोला, 3 पॉइंट,
उससे भी कम है मतलब।
उससे भी कम, मान, मान लेते हमने इसको 2 सेंटीमीटर कर दिया है ना।
हाँ। हाँ, तो अभी वाटर टी वन में राइज करेगा ना?
हम्म, अ, टी टू में एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट कितना है,
60 है।
टी टू में 60 है, टी टू में 60 मतलब ऑलरेडी फ्लैट है वो, है ना,
हाँ। हाँ।
ऑलरेडी फ्लैट है, तो, आ, इसमें राइज कर सकते हैं 3.75, तो इसमें एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट अगर 60 है तो इसके ऊपर क्रॉस करेगा तो उसका एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट इसमें क्या होगा, एकदम बदल जाएगा,
हाँ। हाँ। तो मतलब पहले केस में इसलिए नहीं कर रहा था ना कि क्योंकि टी टू उस वाटर का वेट नहीं ये कर पाएगा बैलेंस।
अफोर्ड नहीं कर पाएगा। हाँ
हाँ, यहाँ पे कर सकता है तो करेगा।
हाँ, यहाँ पे कर सकता।
हाँ, यहाँ कर पाएगा, क्योंकि यहाँ, यहाँ पे टी टू नहीं कर पाएगा।
हाँ।
क्यों नहीं कर पाएगा बताओ?
वो उतना वेट ही नहीं बैलेंस कर सकता।
वो सिर्फ 3.75 तक।
हाँ हाँ, क्योंकि उसका, उसका जो कैपेसिटी है ना, उसका वेट को, पानी का वेट को, अ, क्योंकि सरफेस टेंशन की वजह से ऊपर फोर्स लग रहा है ना, है ना, तो सरफेस टेंशन की वजह से ऊपर फोर्स लग रहा है और वेट नीचे लग रहा है।
हाँ।
ये 3.75 तक वेट को अफोर्ड कर सकता है, तो इसके लिए ये अफोर्ड कर नहीं पाया।
हाँ।
बट टी वन, टी वन तो, अ, ज्यादा वेट अफोर्ड कर सकता है ना,
अफोर्ड कर सकता। हाँ।
T one, uh, seven point five तक अफोर्ड कर सकता है, है ना।
हाँ।
तो अगर इन्होंने ऐसा केस बनाता तो ये क्रॉस कर जाता हो।
हाँ।
हम्म, हम्म।
हाँ।
तो आप, आपका जो डाउट था वो सही है, अ, कि अगर ये वाला केस उन्होंने बना दिया, ऐसा केस बनाया, तो फिर वो इसको क्रॉस क्या करेगा, कर जाएगा, है?
कर जाएगा, हाँ वो स- हाँ फिर वो नॉर्मल टी वन वाली कैपिलरी जैसे ही एक्ट करेगा।
हाँ, टी वन उतनी हाइट आएगी, सेवन पॉइंट फाइव।
हाँ।
हाँ, टी वन वाली कैपिलरी हो जाएगा, टी वन वाली कैपिलरी हो जाएगा पानी, क्योंकि एक बार पानी इसको क्रॉस कर गया ना, क्रॉस कर गया, अब मिनिस्कस तो रहा ही नहीं ना उसमें, तो टी वन वाला, टी वन वाला कंसेप्ट लगेगा, बिकॉज ऊपर जो, जब मिनिस्कस ऊपर पहुंचेगा तब उसका जो एंगल ऑफ कांटेक्ट होगा जीरो होगा, है ना, तो उस हिसाब से वो ऊपर चढ़ जाएगा, मतलब सेवन पॉइंट फाइव ऊपर चला जाएगा, है,
हाँ। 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 वन पॉइंट फाइव तक ही जाएगा, हाँ।
समझा?
हाँ सर।
राइट बच्चों, ये देखो, ये क्वेश्चन जो है हमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में हम ऑलरेडी इसे पढ़ चुके हैं। यहाँ पे आपको मैग्नेटिक फील्ड दिया है, अगर आप ध्यान से देखेंगे इस क्वेश्चन में आपको जो इंफॉर्मेशन दिया है, मैग्नेटिक फील्ड जो वेरी कर रहा है ना, ये y के रेस्पेक्ट वेरी कर रहा है। Magnetic field is varying with respect to y coordinate, right? ये इस क्वेश्चन का स्पेशलिटी है, y के रेस्पेक्ट वेरी कर रहा है और इसका शेप दे दिया, इसका कर्वेचर y को x स्क्वायर दे दिया। Uh, here we have to find, हमें यहाँ पे क्या कैलकुलेशन करना है आप देखिए, we have to find delta phi is the potential difference developed between the ends of the wire. Wire का दोनों एंड के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप्ड हुआ है वो हमें कैलकुलेशन करना है। ये पूछ रहा है, वायर देखो, ये वायर है, ये दिख रहा है ना, ये एक एंड और ये और एक एंड, इसका velocity along x axis I cap के अलोंग जा रहा है, मतलब ये इस तरह मूव कर रहा है, इस तरह मूव कर रहा है। आपको याद होगा मोशनल ईएमएफ याद करो, मोशनल ईएमएफ में जब बी एल भी बताया गया था वो सारे म्यूचुअली परपेंडिकुलर थे, याद है? और वैसे भी यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड एक्स के हिसाब से नहीं बदल रहा है, मैग्नेटिक फील्ड वाई कोऑर्डिनेट के हिसाब से बदल रहा है।
Yes sir.
इसलिए अगर आपको पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए, मतलब इंड्यूस्ड ईएमएफ चाहिए, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, बिकॉज मैग्नेटिक फील्ड वाई के रिस्पेक्ट, अ, बदल रहा है, कांस्टेंट नहीं है। क्या करना चाहिए आपको लग रहा है, आपको क्या लग रहा है बच्चों? ऐसे लेना,
वायर के दो प्रोजेक्शन।
हाँ प्रोजेक्शन करना है इसको। अगर हम ऐसा प्रोजेक्शन कर लेते हैं और ऐसा प्रोजेक्शन करते हैं, कौन सा प्रोजेक्शन यहाँ पे लेना चाहिए आपको, बोला कौन सा प्रोजेक्शन?
वाई पे ही प्रोजेक्शन ईएमएफ
वाई वाई।
ये वाला, हाँ ये वाला लेना चाहिए,
इंड्यूस करेगा, दूसरा नहीं करेगा।
यस।
हाँ।
हाँ ये वाला लेकर इसके एक छोटा सा हिस्सा ले लो, छोटा सा पार्ट ले लेते हैं dy, और dy के अक्रॉस जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है इसको डी फाई लिख देते हैं। हाँ, डी फाई। तो डी फाई को क्या लिख सकते हैं? डी फाई को क्या लिखा जाना चाहिए बच्चों, बोलिए?
B V D Y.
B D Y V.
B D Y into velocity B naught, right. तो और बी को पुट कर देंगे तो इसके बाद इसको इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। यार यार ये तो इंटीग्रेशन से होने वाला है, one plus one plus y by L to the power beta, to the power beta into dy into B naught. Students, students आपको इस तरीके से करना पड़ेगा। यहाँ पे ये आएगा, देखो इसके आगे का क्या होगा, इसके आगे तो कुछ नहीं, आपको इंटीग्रेशन करना है, प्रॉपर वैल्यूज पुट करना है, क्योंकि आपको JEE-Advanced में हमेशा क्या होता है, आपको साइड बाय साइड ऑप्शन को देखना जरूरी है। मोर देन वन ऑप्शन वाले क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम आपको काम करो ऑप्शन देखो, काम करो ऑप्शन देखो, ये साथ में आपका दिमाग चलते रहना चाहिए, है ना। क्यों देखो ना यहाँ पे क्या लिखा है कि अगर बीटा जीरो हुआ तो ये होगा, तो अब बीटा जीरो हुआ तो क्या होगा, बीटा टू हुआ तो ये होगा, ऐसे ऐसे करना पड़ रहा है। तो आपको बस ये, ये क्वेश्चन वैसे ये नॉर्मल क्वेश्चन है, बस आपको इंटीग्रेशन करना है। ये तो डी फाइव मिल गया, इसलिए डेल्टा फाइव के लिए हम इसको इंटीग्रेशन करेंगे तो बी नॉट, बी नॉट बाहर आ गया, so integration one plus y by L to the power beta, okay, whole bracket into d y, और y का लिमिट आपको जीरो से एल पुट करना पड़ेगा। आ रहा है क्या कुछ वैल्यूज मिल रहा है क्या बच्चों आपको इंटीग्रेशन करके? अगर हम वैल्यूज पुट करते हैं तो कौन सा आ रहा है?
बी ऑप्शन आ रहा है
क्योंकि बीटा अगर आप जीरो लोगे, हाँ,
सर, बी आ रहा है।
हम्म, हाँ, ये वाला ए ऑप्शन आ रहा है या नहीं?
नहीं आ रहा है सर।
नहीं सर।
नो।
ना ना ना, ये वाला नहीं आएगा। बी वाला ऑप्शन आ रहा है,
यस सर, बी वाला है।
हाँ इसको इंटीग्रेशन करो, बीटा को पुट करो, टू पुट करे तो ये आ जाता है। देखो बी ऑप्शन आएगा और ये तो सही हो गया, डी ऑप्शन तो पहले से पता चल गया, ये वाई प्रोजेक्शन को प्रोपोर्शनल है, ठीक है। और सी क्या बोल रहा है,
वो स्ट्रेट लाइन लिया तो।
Delta phi remains the same if the parabolic wire is replaced by straight wire y is equal to x initially of length root 2L। सही है क्या नहीं?
यस।
हाँ सर, उसका
हाँ सही है सर।
Yes sir.
प्रोजेक्शन उतना ही आएगा वाई पे तो।
एल ही आएगा हाँ।
हाँ, क्योंकि y is equal to x बोल दिया ना, y equals to x का मतलब है एंगल 45 आ जाएगा, है ना, तो ये भी करेक्ट आ जाएगा, राइट। चलिए आगे मूव करते हैं। ये देखो कितना बढ़िया सर्किट बेस्ड क्वेश्चन है। ये सर्किट बेस्ड क्वेश्चन जो है इसको कैसे करना चाहिए जरा आप देखिए अच्छे से। क्या करोगे आप, इन्होंने इस सर्किट में रजिस्टर, कैपेसिटर, बैटरी सब जोड़ दिया, सब कुछ जोड़ दिया है। आपको पता है ना, आपको पता है कि टी जीरो पे कैपेसिटर कैसे बिहेव करता, टी इन्फिनाइट में कैपेसिटर कैसे बिहेव करता, वो सब आइडिया इसमें लगेगा, ठीक है। इंफॉर्मेशन ऐसे दे दिया, uh, in the circuit initially there is no charge on capacitor, initially कोई चार्ज ही नहीं है, no charge on capacitor, key S1 S2 are open, ये तो ओपन ही दिख रहा है ना, S1 ये, ये वाला S1 है, हाँ ये स्विच ओपन है और ये वाला स्विच भी ओपन है, दोनों को ओपन कर दिया। और कैपेसिटर का वैल्यू 10 दे दिया, 30 दे दिया, सी वन टेन दिया, ठीक है। आपके इस पे दिख रहा है ये सर्किट देखो अच्छे से, सर्किट अभी अच्छे से दिख रहा है। तो ये ओपन है, ये ओपन है। उन्होंने सबसे पहले S1 को क्लोज कर दिया, उन्होंने इसको पहले क्लोज कर दिया, S1 क्लोज कर दिया। जैसे S1 क्लोज करेंगे तो क्या होगा, हम्म, S2 ओपन है, S2 खुला है, S1 को क्लोज कर दिया।
बाहर के लूप में फ्लो होगा।
बाहर वाला आरसी सर्किट।
हाँ सुनो, when S1 is closed, तो दो बातें ध्यान में रखना, इसमें दो चीज आएगा, एक टी जीरो पे क्या होगा और एक टी इन्फिनाइट में क्या होगा, right. So at T equal zero, पहले ये सोचो टी जीरो पे कैपेसिटर खुद को कैसे बिहेव करता है। कैपेसिटर पहले से अनचार्ज था ऐसे बोला है, तो टी जीरो पे कैपेसिटर क्या कोई अपोजिशन देगा?
No sir.
नहीं। कैपेसिटर का प्रॉपर्टी ध्यान में लाइए, टी जीरो पे कैपेसिटर कुछ भी अपोज नहीं करेगा, फ्रीली अलाउ करेगा। सो टी जीरो पे क्या होगा, करंट बाहर बाहर ऐसे फ्लो होने लगेगा। आप आउटर लूप देखो, ये वाला लूप देखिए, हम एस वन को क्लोज कर चुके हैं, फाइव वोल्ट बैटरी, चलो करंट पास करेगा, करंट पास कराओ, पास कराओ, कितना करंट पास करेगा बोलो? कैपेसिटर कुछ अपोज करने वाला है ही नहीं। ये रेजिस्टेंस सेवेंटी है, हंड्रेड है, थर्टी है, दो सौ, ये वोल्टेज फाइव, तो करंट कितना होगा बोलिए? आई नॉट करंट होगा मैक्सिमम, आई नॉट होगा फाइव वोल्ट बाय टू हंड्रेड ओम, ये आ गया करंट। तो टी जीरो पे इतना करंट फ्लो करेगा। और एट टी इन्फानाइट क्या होगा? दो चीज लेना, टी जीरो पे क्या होगा, टी इंफिनिटी में क्या होगा। टी इंफिनिटी में आपको पता है कि कैपेसिटर फुली चार्ज हो जाएगा। अगर कैपेसिटर, सारे कैपेसिटर फुली चार्ज हो जाएंगे ना, वो करंट को अलाउ नहीं करेंगे, करंट को ब्लॉक कर देंगे, बट कैपेसिटर सारे फुली चार्ज हो जाएंगे। सो टी इंफिनिटी में आप यही सर्किट सॉल्व करना, बट करंट मत रखना, सिर्फ चार्ज रखना, सिर्फ चार्ज। सो सिर्फ चार्ज रखेंगे तो कहां पे पोलैरिटी क्या दिखाएंगे, जैसे ये प्लस है ना, ये प्लस, ये minus, so plus minus polarity, और एक कैपेसिटर है माइनस और प्लस, पोलैरिटी करेक्ट दिखा है। सो कैपेसिटेंस C1 C2 सब दिया है, और यहाँ पे किरचॉफ्स लॉ लगा दीजिए। अगर आप किरचॉफ्स लूप लॉ लगाओगे आपको चार्ज आ जाएगा, है आता है कितना चार्ज आता है बच्चों? अगर हम यहाँ पे लूप लॉ को अप्लाई कर देते हैं तो चार्ज मेरे हिसाब से कितना आ जाएगा, आई आ गया। वो चार्ज निकले में आप इसको सॉल्व कर, हमें पूछा क्या गया है एक बार हमको ये देखना पड़ेगा। यह आ गया 25 मिली एम्पियर है ना। एक बार ओरिजिनल सर्किट को जाते हैं स्टूडेंट्स, ये सर्किट इस सर्किट देखिए, इसमें क्या पूछ रहा है, एक एक ऑप्शन देखते जाएँगे। देखो पहला ऑप्शन क्या पूछा है, at time t equal zero key S1 is closed, है ना, the instantaneous current in the circuit. हाँ ये ऑप्शन सही हो गया बच्चों, ये ऑप्शन दिख रहा है आपको, ऑप्शन देखो, ये ऑप्शन में क्या लिख रहा है कि करंट होगा 25 मिली एम्पियर, वो तो हमने निकाल दिया देखो, है ना। तो यहाँ पे करंट आपको निकल गया, ये देखो when S1 is closed, यहाँ दिख रहा है बच्चों 25 मिली एम्पियर आ गया, पहला ऑप्शन करेक्ट। दूसरा ऑप्शन देखते हैं, if uh, key S1 is kept closed for long time such that capacitors are fully charged, voltage across C1 आएगा 4 वोल्ट। ये यही तो मैं निकाल रहा हूँ, लॉन्ग टाइम के लिए कनेक्ट करेंगे, मतलब टी इनफाइनाइट, यही करना चाहता हूं मैं। तो कैपेसिटर जो है ये देखिए ना, देखिए बच्चों चार्ज पोलैरिटी, ये पोलैरिटी आपको समझा क्या नहीं, ये बात देख लीजिए, पोलैरिटी देखो आप समझ पा रहे पोलैरिटी। तो बच्चों कैलकुलेशन कीजिए, चार्ज कितना आता है किरचॉफ्स लॉ लगाने के बाद उसमें आपको चार्ज कितना आ रहा है,
सर वो वैल्यूज कैपेसिटेंस।
कैपेसिटेंस तो दे दिया ना, कैपेसिटेंस आपको, अच्छा अच्छा C1 का वैल्यू ऊपर लिखा है, हाँ यहाँ लिखा है देखो C1 दे दिया 10 माइक्रोफैरेड, ये दे दिया है बच्चों 10 दे दिया माइक्रोफैरेड, C1 दे दिया 10, C और C2 30, C3 C4 80। ये देखो ये 10 माइक्रोफैरेड और C3 दे दिया है हाँ 80 माइक्रोफैरेड, C4 दे दिया है 80 माइक्रोफैरेड। ऐसे मान लेते हैं कि जब स्टेडी स्टेट आया, <clears throat> जब टाइम इंफिनिटी हो गया, तो सभी कैपेसिटर में चार्ज तो सेम आएगा, चार्ज तो बाहर बाहर घूम रहा है, बाहर बाहर घूम रहा है, ये स्विच तो क्लोज हुआ नहीं, इसका चार्ज क्यू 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 क्यू, ये सब चार्ज क्यू है। तो घुमाओ, ऐसा किरचॉफ्स लगाते हैं, केवीएल किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ लगा देते हैं। यहाँ लिखता हूं मैं, ऑलरेडी यहाँ लिखा हूं, देखो केवीएल लगाइए, Kirchhoff's voltage law. So 5 5 right minus Q by C minus Q by 80, 5 minus Q by 80, और minus Q by ten, minus Q by ten और फिर माइनस क्यू बाई एटी। सही लिख रहा हूं देखो। अरे Kirchhoff's law, voltage law, so 5 ये माइनस में, ये माइनस में, ये माइनस में इज इक्वल टू 0। इसको सॉल्व करके क्यू कितना आ रहा है?
Forty, forty microcoulomb.
हाँ 40 आएगा। इसको सॉल्व करके देखना, क्यू आएगा 40 माइक्रोकुलम, 40 माइक्रोकुलम आएगा। और वंस क्यू मिल गया तो ऑप्शन पूछ रहा है कि C1 के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस, C1 के मतलब ये इसका अक्रॉस भी क्या होगा, Q बाई C, तो 4 वोल्ट आ गया।
Four volt.
तो हमको वही दिया है क्या? देखिए ऑप्शन किधर गया है? हाँ यस, ये क्या लिखा है, 4 वोल्ट। ओहो, ए भी करेक्ट हो गया, बी भी करेक्ट हो गया, ए भी करेक्ट, बी भी करेक्ट, समझा? अच्छा फिर क्या पूछ रहा है बच्चों? फिर आपको पूछ रहा है कि the key S1 is kept closed for long time such that capacitors are fully charged. Fully charged. Now key S2 is closed. अरे अरे अब उसने S2 को क्लोज कर दिया उसने। हम्म, और आखिरी में भी एक ऑप्शन दिया है, अभी S2 क्लोज बाद में करेंगे, अभी S1 क्लोज वाला ऑप्शन कर लेते हैं, है ना। S1 क्लोज वाला ऑप्शन ये भी है, S1 is kept close for a long time such that capacitors are fully charged. The voltage, uh, difference between points P and Q is 10 volts. अच्छा अच्छा थोड़ा देखें, वो बोल रहा है कि ये क्या वो बोल रहा है कि वो किधर गया, इधर है, हाँ, अ, 10 वोल्ट P और Q के बीच potential difference, P point Q point के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस 10 वोल्ट आएगा क्या?
नहीं।
नहीं सर।
नो सर।
अरे कैसा आएगा ना, देखो इन्फानाइट टाइम में रजिस्टर काम करेंगे, इन्फानाइट टाइम में रजिस्टर कुछ काम नहीं करेंगे। एक बार कैपेसिटर फुली चार्ज हो गए, करंट को अलाउ नहीं करेंगे, करंट फ्लो नहीं होगा, रजिस्टर का कोई काम नहीं है, है? गलत है वो, ये, ये ऑप्शन सही नहीं दिखा, यह हमको सही नहीं लग रहा है, इसको क्रॉस कर दो। अब चलिए ये वाला देख लेते हैं, S2 को क्लोज कर दिया। नाउ की S2 is closed at this time, the instantaneous current across 30 ohm resistor. अच्छा 30 ओम किधर गया? हाँ ये पूछ रहा है। अब उसने S2 को क्लोज कर दिया, जैसे S2 को क्लोज कर दिया तो 30 ओम रेजिस्टर में करंट कितना होगा ऐसा पूछ रहे हो। तो क्या करोगे आप?
वो पी क्यू के अबाउट फोर वोल्ट है तो वहाँ पे किरचॉफ्स लगा।
हाँ, अरे देखो बच्चों, याद रखना, जिस इंस्टेंट पे आप S2 क्लोज करोगे, जैसे S2 क्लोज करोगे तो ये वाला कैपेसिटर जिस समय, जिस इंस्टेंट पे इसको क्लोज किया उस समय इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना हो गया था? फोर वोल्ट हो गया था ना। क्या वो झटके से बदलेगा? बोलो। अरे जब आप S2 को क्लोज करोगे उस समय C1 के अक्रॉस वोल्टेज क्या था? फोर वोल्ट, अरे नहीं, क्या वो खुद को झटके से बदलेगा? नहीं, खुद को झटके से नहीं बदलेगा। सो ये वाला सर्किट को देखो, अभी करंट फ्लो चालू हो गया, करंट फ्लो स्टॉप हो गया था ना, स्टॉप हो गया था ना। जैसे S2 को क्लोज करोगे तो फिर से, फिर से करंट फ्लो चालू हो जाएगा, फिर से वापस करंट फ्लो चालू होगा। तो करंट फ्लो चालू करके आप सॉल्व करते हो और क्या। सपोज यहां से कुछ करंट आया, हाँ, कुछ करंट, अ, इसमें I one करंट, इसमें I two current, total I current, कुछ तो ऐसे करना पड़ेगा, है ना। तो फिर आपको इसका करंट पूछा गया है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, फिर से करंट चालू करना पड़ेगा, फिर से लूप बनाना पड़ेगा, उस लूप को सॉल्व करना पड़ेगा, फिर आपको यहाँ का करंट मिलेगा। आप समझे क्या बोल रहा हूँ?
Yes sir.
ऐसा अपने मन से ले लो ना। फिर से, फिर से करंट आया, चलो इस करंट का नाम I one दे देते हैं, इधर से I one आता, राइट, इसे I one आ गया। आप क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज कुछ भी लोग क्या, क्या कर सकते हैं। इसमें I one आ गया, सपोज इसके थ्रू आई टू आ गया, दोनों मिल गए, तो ये क्या हो गया I one प्लस
ब्रांच के अबाउट भी किरचॉफ्स लॉ लगा सकते हैं, सिर्फ उसी ब्रांच में, पी क्यू ब्रांच में।
है कौन सा? हाँ,
उस टाइम कैपेसिटर तो शॉर्ट वायर की तरह काम करेगा और टोटल पोटेंशियल डिफरेंस फोर वोल्ट है तो बस।
आप ये वाला लूप लेना चाहते हो, ये वाला लूप?
आ, नहीं सर, लूप की जरूरत ही नहीं ना, सीधे बोल सकते हैं पी और क्यू के अबाउट लगा सकते हैं।
क्यू के अक्रॉस।
हमें सिर्फ उस ब्रांच का ही करंट चाहिए ना, तो दूसरा निकालने की जरूरत है।
अच्छा अच्छा, पी और क्यू के अक्रॉस इसका चार वोल्ट है,
यस।
Sir पूरे का थोड़ा कम, मतलब सेवेंटी अभी क्या वो रजिस्टर वर्क करेगा ना इधर लेफ्ट वाला,
हाँ?
रजिस्टर
फोर वोल्ट नहीं आएगा ना उधर डिफरेंस?
रजिस्टर भी है ना, फोर वोल्ट नहीं आएगा।
सर जस्ट आफ्टर क्लोजिंग फोर ही आएगा सर, जस्ट आफ्टर क्लोजिंग फोर ही आएगा।
आप क्या बोल रहे हो अनुनय, क्या बोलना चाहते हो आप? हाँ
उस
करंट तो फ्लो करेगा तो।
रजिस्टर नहीं होता तो कर सकते थे।
हाँ, करंट लेना पड़ेगा बाहर भी।
हाँ, करंट, उसमें करंट फ्लो हो रहा है ना, जतिन क्या बोल रहा है, इसमें करंट फ्लो होने की वजह से ये थोड़ा एक्टिव हो जाएगा, जो रजिस्टर है ना ये एक्टिव हो जाएगा।
हाँ हाँ सर।
हाँ, वो एक्टिव हो जाएगा तो उतना होने नहीं देगा वो, तो इसलिए आपको जो है वैसा ही करना पड़ेगा, है लूप लेके सॉल्व करना पड़ेगा। आप करंट मान लीजिए ना, मतलब जैसे कि आपने ऐसे किया, तो जैसे आपने इसको क्लोज कर दिया, जैसे क्लोज कर दोगे तो फिर ये एक लूप बनेगा और एक लूप इधर ही बनेगा, दोनों लूप को सॉल्व करना पड़ेगा, सॉल्व करके करंट आएगा, ठीक है।
सर सर अगर वो सेवेंटी ओम का रजिस्टर नहीं होता तो डायरेक्ट कर सकते थे।
हाँ, क्या बोल रहे हो, सेवेंटी ओम वाला?
सेवेंटी ओम का रजिस्टर नहीं होता तो डायरेक्ट कर सकते थे वैसा फोर वोल्ट लेके।
हाँ, अगर ये होता नहीं तो इसके पास तो वोल्टेज है, वो सेवेंटी ओम, सेवेंटी ओम होने की वजह से और थोड़ा ड्रॉप कर देगा ना।
सर
<clears throat>
सर पर शायद वो मतलब फोर वोल्ट ही आ जाएगा, क्योंकि अगर हम पूरे जो बाहर का लूप है उसमें अगर लगाएँगे तो सब कैपेसिटर के अक्रॉस ड्रॉप जो होगा वो फाइव वोल्ट होगा।
सर और वो जो पीक्यू ब्रांच है उसमें सी टू कैपेसिटर तो शॉर्ट की तरह ही काम करेगा ना, तो
तो बाहर
सी टू कैपेसिटर जो है वो शॉर्ट सर्किट वायर जैसे काम करेगा।
वो हाँ, तो वो इफेक्टिवली पीक्यू का वोल्टेज चेंज नहीं करेगी ना वो ब्रांच, उसमें सिर्फ एक बैटरी और रजिस्टर।
हाँ,
सर जो बाहर वाली लूप है एकदम जो बड़ा लूप है उसमें जो करंट आएगा वो जीरो आएगा, क्योंकि जो सब कैपेसिटर है उसके अक्रॉस जो ड्रॉप होगा वो फाइव वोल्ट होगा, मतलब जो हमने पहले लगाया था स्टेडी स्टेट में।
हाँ हाँ हाँ,
फिर इसलिए वो आई जीरो आ जाएगा बाहर का, तो फिर डायरेक्ट फिर हम फोर वोल्ट बोल सकते हैं वो पी क्यू के अक्रॉस।
यस, तो उससे ये वाला जो है ये, ये, ये तो शॉर्ट सर्किट जैसे काम करेगा ना ये कैपेसिटर।
हाँ,
हाँ, तो उससे करंट कितना आता है, उससे
पॉइंट टू,
करंट का जो वैल्यू है, जो ऑप्शन दिया है ना, ऑप्शन थोड़ा देखते हैं, इन्होंने ऐसे किया है, वो दिया है 0.2 एम्पियर।
पॉइंट टू आता है।
क्या 0.2 एम्पियर सही लिखा है?
हाँ उतना ही आ रहा है।
सर एग्जैक्ट जीरो पॉइंट टू आ रहा है।
हाँ राउंड ऑफ करके नहीं आ रहा वो एग्जैक्ट।
हम्म, एग्जैक्टली वो वैल्यू नहीं आ रहा है, करके देखो उसमें एग्जैक्टली वो वैल्यू नहीं आ रहा है, आने रहा है ना,
सर एग्जैक्ट आ रहा है।
एग्जैक्ट जीरो पॉइंट टू आ रहा है।
हाँ।
0.2 आ रहा है।
हाँ।
हाँ।
ये शॉर्ट सर्किट हो गया। इसके अक्रॉस जो वोल्टेज था वो वोल्टेज ले रहे हो ना, इसके अक्रॉस 4 वोल्ट, इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना ले रहे हो, ये वाला आपने ले लिया।
वन बाय टू।
लेफ्ट हैंड साइड का लूप का इक्वेशन क्या लिखा, ये लूप का, इसे लूप नंबर 1 है, इसका इक्वेशन क्या लिख रहे हैं बताओ, 10, ये तो कुछ नहीं करेगा। अगर मैं लूप का डायरेक्शन ऐसा लेता हूँ एंटी क्लॉकवाइज, तो इसका इक्वेशन क्या बनेगा, ये करंट का डायरेक्शन ऐसा ले रहे हैं, तो 10 plus I two into thirty, ten plus I two into thirty, उसके बाद minus four minus seventy I one is equal to zero, ये इधर का इक्वेशन बनेगा। ऐसा ही लूप 2 का इक्वेशन लिखना पड़ेगा, ठीक है। आ, लूप 2 का इक्वेशन क्या आएगा, ऐसे चलेंगे hundred I one plus I two minus hundred into I one plus I two, इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना है, Q by C point five minus zero point five, ये हंड्रेड और थर्टी है, सीधा वन थर्टी लिख दिया, इसका वैल्यूज डायरेक्टली वन थर्टी आ जाएगा, है ना। तो फिर minus thirty into I one plus I two plus five फिर माइनस पॉइंट फाइव इज जीरो। ऐसा I one I to को लेके दो इक्वेशन बनेगा और दोनों को सॉल्व करने के बाद आपको I one भी आएगा आई टू भी आएगा, ये बोल रहा था मैं। आवाज आ रही है बच्चों?
सर ऐसा बोल सकते हैं ना कि जब हम स्विच क्लोज कर रहे थे वो, तब वो बैटरी की वजह से पोटेंशियल डिफरेंस 10 था, 10 वोल्ट की बैटरी की वजह से, और कैपेसिटर के अबाउट 4 है, तो क्लोज करने के बाद जस्ट कैपेसिटर और चार्ज ही होगा ना, डिस्चार्ज नहीं होगा।
हम्म। हम्म, हम्म। नहीं, वो क्या पूछ रहा है कि जिस मोमेंट पे क्लोज किया, मतलब ये जो स्विच एस टू है, अ, जिस, जिस इंस्टेंट पे क्लोज किया उसी इंस्टेंट पे वो ना पूछ रहा है हमको।
हाँ हाँ सर, तो फिर बोल सकते हैं ना कि उस सी वन वाले ब्रांच में just after closing switch current नहीं होगा, क्योंकि वो अभी और चार्ज ही होने वाला है।
हम्म, करंट होगा नहीं उस समय, करंट नहीं होगा।
क्योंकि वो करंट तो अभी बैटरी प्रोवाइड करेगी ना, और जस्ट आफ्टर क्लोजिंग नहीं पहुंचेगा तब तक वहाँ।
तो करंट किस तरफ होगा?
करंट जस्ट आफ्टर क्लोजिंग सिर्फ पी क्यू ब्रांच में होगा अलग। और फिर वो
नहीं, करंट ऐसा नहीं, कर, ऐसा नहीं होना, करंट के लिए वो चाहिए ना, लूप चाहिए ना, है ना?
हाँ।
पोटेंशियल डिफरेंस होता है इंडिविजुअल ब्रांच के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस होता है, बट वो करंट को तो पाथ चाहिए ना, जब तो वो नहीं होगा करंट फ्लो ही नहीं होगा। मतलब करंट इसके थ्रू जो जाएगा ना,
हाँ। सर मतलब हम जो जस्ट आफ्टर क्लोजिंग इंस्टेंट मानते हैं वो और करंट को कुछ डिफरेंशियल टाइम तो लगेगा ना पूरा सर्किट में ट्रेवल करने को, तो उनमें से तो हम जो उस क्लोजिंग टाइम को मानते हैं वो उसको फिर लार्ज मानते हैं क्या उस करंट फ्लो होने वाले टाइम के रिस्पेक्ट में?
हाँ, हम्म, हाँ, मतलब हम जैसे स्विच को क्लोज करेंगे, ठीक है, जैसे स्विच को क्लोज करेंगे ना तो इधर के पोटेंशियल डिफरेंस बन जाएगा क्या नहीं इधर,
हाँ। हाँ।
तो वो करंट ऐसा आके ऐसा फ्लो हो जाएगा, मतलब ये करंट आके ऐसा इसमें सर्किट में फैल जाएगा वो करंट, ऐसा सोचो, ठीक है।
हाँ। हाँ, मतलब उस वो जो टाइम हम ले रहे हैं वो करंट को पूरे सर्किट में जाने के टाइम से बड़ा मानते हैं ना।
हाँ
हाँ।
तो वो सोच के मैं लिख रहा हूँ कि मतलब यहाँ पे दोनों तरफ, हाँ उसको मतलब आप मतलब ये लूप वन का ये जो इक्वेशन है ना उस सोच के बनाया, मतलब ये लूप वन की इक्वेशन बनेगा, ये अभी जो बन गया लूप टू का इक्वेशन बन गया, ये अलग, ये एक अलग लूप बनाया देखो, ये और एक इक्वेशन, इसको इक्वेशन टू ले लेते हैं और इसको इक्वेशन वन ले लेते हैं, ऐसा करके इसमें फिर वो मैच नहीं होगा, क्योंकि ये जो ऑफिशियल आंसर की था उसमें,
हाँ नहीं फिर तो फिर सारे ब्रांचेस में भी करंट आ जाएगा। हाँ। हाँ उसमें दिया था इसका आंसर
हाँ उस ऑफिशियल आंसर की में शायद, एक मिनट, इस आंसर दिया है क्या इसका?
दिया है। हाँ।
इसको यस बोला है।
हाँ सी भी दिया है।
हम्म, हम्म।
नहीं सर, सी नहीं दिया है।
मुझे लग रहा है ऑफिशियल आंसर की में सी वाला ऑप्शन दिया नहीं शायद।
सर नहीं दिया।
नहीं सर, फाइनल में नहीं दिया।
नहीं दिया।
फा- अच्छा नहीं दिया क्या?
हाँ तो आप सॉल्व करोगे ना, सॉल्व करने के बाद ये ना पॉइंट टू आता नहीं है शायद, पॉइंट टू उससे, उससे कम आता है शायद।
मैंने
इसको हम सॉल्व करेंगे ना, सॉल्व करके देखना वो जो करंट पूछा है, मतलब हमको आई, आई टू चाहिए, वो कुछ अलग आता है, ठीक है।
हाँ सर, हाँ।
हम्म चलिए, ये वाला क्वेश्चन एक फ्लक्स वाला क्वेश्चन था, ये अच्छा क्वेश्चन था। आ, इसमें एक्चुअली उन्होंने फ्लक्स को लेके क्वेश्चन पूछा है। हम्म बाकी और भी कई सारे क्वेश्चंस मैं कलेक्ट किया था आपको डिस्कस करने के लिए। आज टाइमिंग हो गया है, तो ये मैं आपको और एक सेशन में और कुछ क्वेश्चंस का कलेक्शन दिया वो हम डिस्कस करेंगे, हैं, और एक, और एक दिन में, ठीक है। तो अ, अभी आप लोग जो है अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए। और वैसे क्या होता है, JEE-Advanced में, JEE-Advanced में क्वेश्चंस को अटेंड करना एक अलग सा लेवल पे जाके काम करना पड़ता है। मतलब यहाँ पे हर क्वेश्चंस, हर क्वेश्चन इतने इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, अ, हर क्वेश्चन अपना आप एक बढ़िया क्वेश्चन होके आते हैं, ठीक है। हर क्वेश्चन अपने आप एक बढ़िया क्वेश्चन होते हैं और काफी इनोवेटिवली बनाए जाते हैं। तो इसलिए आप जो है अभी जो टाइम आपके पास है उसमें ज्यादातर आपका एक ऑब्जर्वेशन के थ्रू आपको पढ़ना चाहिए अभी, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से, ठीक है, या उसी प्रकार के जो क्वेश्चन है, मोस्टली आपको ये सबसे ज्यादा फायदा करेगा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को एनालिसिस करने में, या टेस्ट, एडवांस लेवल का जो टेस्ट है उसको देखने में आपको ज्यादा फायदा होगा, है ना। सो, यहाँ पे सब फॉर्मल जो थ्योरीज है, जो कंसेप्ट है, वो तो सबको पता रहता है, बट उसको लेके यूज करने का जो तरीका है वो आपको डेवलप करना पड़ता है, और कुछ नहीं है। इनफैक्ट uh, उसमें ही टफनेस रहता है, मतलब आप चीजों को कैसा इन्वॉल्व कर लेते हो।
इसलिए टाइम टेकिंग होता है, तभी तो वो नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी कम देते हैं, है ना, नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम देते हैं, एक घंटे में आपको अठारह बीस क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ते हैं, तो उस हिसाब से आपका माइंड को भी उस तरीके से इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। और जब भी आप पेपर देते हो, पेपर देते टाइम डेफिनेटली सिलेक्टिवनेस को फॉलो करना बहुत जरूरी है। JEE-Advanced में तो ये बहुत चाहिए। सिलेक्टिवनेस का मतलब ये है कि पहला लेयर में आपको जो जो क्वेश्चंस बनते जा रहे हैं वो करते जाने का, चाहे वो कितने भी क्वेश्चन, कितने भी ज्यादा हो कितना भी कम हो, वो मत देखिए, जितने क्वेश्चन आपसे जम रहे हैं तो उसको एक बार खत्म करना, दो लेयर में करना बहुत जरूरी है पेपर, ठीक है। तो वहां पे फिर आपका डिस्टर्बेंसेस हो सकता है, टाइम मैनेजमेंट भी, भी डिस्टर्बेंस हो सकता है। आपको लगेगा ये JEE-Advanced का पेपर है, क्वेश्चन का नंबर कम है, एक घंटे में मुझे अठारह क्वेश्चन आया तो मैं थोड़ा सा आराम से करूंगा, ऐसा भी नहीं है। आपको टाइम के साथ साथ अच्छे से करना पड़ता है, उसके लिए आपको ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी आगे भी हम ऐसा सेशन अरेंज किए हैं, तो अगला और भी एक सेशन लेके उस पर और थोड़ा सा कुछ क्वेश्चन एनालिसिस करेंगे। जैसे आज मैं मैकेनिक्स का नहीं लिया, मैकेनिक्स का भी अच्छे से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हम और एक सेशन में वो लेते हैं मैकेनिक्स या और जो पोर्शन है क्या उस पर डिस्कस करते हैं, हैं? ठीक है।